हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके YouTube channel electrical walla में। तो कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो आज का हमारा Topic है single phase motor with two condenser. आप लोगों ने देखा होगा कि एक single phase motor में दो कंडेंसर लगे होते हैं, तो वो क्यों होते हैं और उस कंडेंसर का नाम क्या है और वो हम क्यों लगाते हैं, तो आज हम उसी पे बात करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं single phase motor में दो कंडेंसर होते हैं। एक तो हमारा होता है स्टार्टिंग कंडेंसर, ठीक है, एक स्टार्टिंग कंडेंसर होता है और दूसरा हमारा होता है रनिंग कंडेंसर, ठीक है। आप कुछ इस तरह मोटर देख सकते हैं, दोनों साइड कंडेंसर लगा होता है। तो इसकी ज़रूरत क्या है, तो यहाँ पे देखिए, अगर single phase motor की बात करें तो उसमें कुछ इस तरह का वायरिंग होता है, ठीक है, कुछ इस तरह का वायरिंग होता है, आप लोगों ने देखा होगा, ठीक है। और यहाँ पे हम लगाते हैं रनिंग कैपेसिटर और यहाँ पे हम लगाते हैं स्टार्टिंग कैपेसिटर और यहाँ पे हम एक स्विच लगाते हैं और यहीं पे हम फेज डाल देते हैं और यहाँ पे हम न्यूट्रल डाल देते हैं। तो कुछ इस तरह का हमारा दो capacitor वाला मोटर का वायरिंग होता है। तो ये हमारा रनिंग कैपेसिटर हो गया और ये हमारा स्टार्टिंग कैपेसिटर हो गया। अब हम यहाँ पे बात करते हैं कि अगर हमें दो capacitor दे दिया जाए किसी भी जगह पे, अगर हम काम कर रहे हैं तो हमें दो capacitor दे दिया जाए, दोनों दो वैल्यू का है, डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू का है, तो हम उसमें कैसे समझें कि ये हमारा रनिंग कैपेसिटर है और कौन हमारा स्टार्टिंग कैपेसिटर है। तो सबसे पहले अगर बात करते हैं रनिंग कैपेसिटर जो होगा उसका जो वैल्यू होगा वो आपका कम होगा और स्टार्टिंग कैपेसिटर का वैल्यू ज़्यादा होगा, यानी कि दो गुना ज़्यादा होगा। ये अगर फाइव है तो ये आपका टेन होगा। तो इस तरह से आप आसानी से समझ सकते हैं कि रनिंग कैपेसिटर और स्टार्टिंग कैपेसिटर कैसे पहचाना जाए। अब हम यहाँ पे बात करते हैं कि इसमें दो capacitor क्यों लगाए जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए दो capacitor है, तो दो capacitor क्यों है? एक आपका रनिंग कैपेसिटर है और दूसरा स्टार्टिंग कैपेसिटर है। नाम से ही पता चलता है कि किसी भी मोटर को स्टार्ट करने वाला कैपेसिटर स्टार्टिंग कैपेसिटर होता है और उसके बाद रेगुलर उसको चलाने वाला कैपेसिटर रनिंग कैपेसिटर होता है। तो यहाँ पे एक बात और करते हैं कि अगर हम स्टार्टिंग कैपेसिटर ना दें तो क्या मोटर को रन करा सकते हैं, उसको चला सकते हैं? तो बिल्कुल चला सकते हैं, क्योंकि स्टार्टिंग कैपेसिटर क्या करता है, जो स्थिर अवस्था में है रोटर उसको थोड़ा सा चलाने का काम करता है, उसके बाद वो काम रनिंग कैपेसिटर अपने ऊपर ले लेता है, उसके बाद स्टार्टिंग कैपेसिटर का काम ख़त्म हो जाता है। मान लेते हैं ये आपका मोटर है और इसमें शाफ्ट निकला हुआ है, ठीक है। तो अगर आप किसी भी ज़रिए से, किसी भी इक्विपमेंट के हेल्प से या अपने हाथों से इसको अगर आप थोड़ा सा घुमा देंगे तो रनिंग कैपेसिटर इस मोटर को घुमाता रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो रिले होता है, अगर मोटर में देखेंगे तो क्लच लगा होता है। जब ये मोटर स्टार्ट हो जाता है तो ऑटोमेटिकली क्या होता है, ये हमारा कैपेसिटर जो है स्टार्टिंग कैपेसिटर वो सर्किट से अलग हो जाता है और हमारा ये जो रोटर है वो रनिंग कैपेसिटर के मदद से घूमने लगता है। तो यहाँ पे एक सवाल ये आता है कि क्या मोटर स्टार्ट हो जाए तो रनिंग कैपेसिटर को हम हटाते तो ये चलता रहेगा? तो बिल्कुल चलता रहेगा, क्योंकि यहाँ पे इंटरनली जो होता है वही काम होता है। यहाँ पे हम रिले भी लगा सकते हैं, ठीक है। किसी भी एक स्विच को लगा दें तो क्या होगा, आपका मोटर जब स्टार्ट हो जाएगा तो आप इस कैपेसिटर को ऑफ कर सकते हैं। तो आप लोगों को अच्छी तरह पता चल गया कि स्टार्टिंग कैपेसिटर का मेन काम क्या होता है, किसी भी मोटर को बस थोड़ा सा घुमाने का काम होता है, उसके बाद वो काम रनिंग कैपेसिटर ले लेता है। तो आई होप आप लोगों को अच्छी तरह समझ में आ गया होगा कि single phase मोटर में दो कंडेंसर क्यों लगे होते हैं, उसका काम क्या होता है। फिर भी कुछ रह गया हो इस टॉपिक के रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।